हेलो दोस्तों, welcome back to Insta master class series. आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं cup and handle pattern के बारे में। बहुत ही ज्यादा यूजफुल, बहुत ही ज्यादा फेमस पैटर्न है ये chart pattern. आप सभी ने इसका नाम कभी ना कभी जरूर सुना होगा। ये पैटर्न का इंपॉर्टेंस मैं आपको क्या बताऊं, कई ट्रेडर सिर्फ चार्ट पे cup and handle identify करने की कोशिश करते हैं ताकि उन्हें नेक्स्ट मल्टीबैगर स्टॉक मिल जाए। विलियम ओनील ग्लोबल ट्रेडर, उन्होंने अपनी पूरी लाइफ इस पैटर्न पे डेडिकेट कर दी है। उन्होंने काफी बुक्स इस पैटर्न पे लिखी है और अपना एक फंड हाउस चालू किया सिर्फ और सिर्फ इस पैटर्न के कॉन्फिडेंस के बेसिस पे। चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि cup and handle pattern क्या होता है, कैसे इसको यूज करते हैं, कैसे ये दिखता है, क्या वो बारीकियां हैं जो आपको जाननी चाहिए ताकि आपसे आइडेंटिफिकेशन में गलतियां ना हो, राइट पैटर्न को आप आइडेंटिफाई कर पाओ। तो मेरा नाम है सीए रजित राजौरिया। वीडियो शुरू करने से आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं cup and handle pattern को समझना। तो पहले देखते हैं cup and handle pattern दिखता किस तरीके से। तो यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो cup and handle pattern. जैसा कि नाम है, एक कप है और उसका एक हैंडल आपको देखने को मिल रहा है। आप सभी जानते हैं एक कप किस तरीके से दिखता है। तो यहाँ पे आपको देखिए मार्केट फॉल होता हुआ दिखेगा, फॉल होता हुआ दिखेगा, फिर नीचे कुछ बेस बनाएगा मार्केट, नीचे आपको बेस बनता हुआ दिखेगा, मार्केट कुछ टाइम तक साइडवेज रहेगा। एक फॉल के बाद जब ये बेस बनता है उसके बाद मार्केट जब स्टार्ट करता है ऊपर उठना, तो यहाँ पे देखिए एक तरीके से जो नेगेटिव ट्रेंड चल रहा था वह पूरी तरह से एक तरीके से एब्जॉर्ब किया बायर्स ने और यहाँ पे आपको एक अप ट्रेंड आता हुआ मार्केट में दिखा है। सो इस अप ट्रेंड में आपको बाय नहीं करना है, यहाँ पे आपको एक कप फॉर्म हो जाने देना है। तो एक बार एक कप फॉर्म हो गया है, इसके बाद हमको देखना है हैंडल फॉर्मेशन कि हैंडल फॉर्म हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे देखिए मार्केट ऊपर जाता है, डायरेक्ट यहाँ से अगर ऊपर निकल जाएगा तो फिर हमारा cup and handle pattern नहीं बनेगा, यहाँ पे इसका रिवर्सल के चांसेस बन जाते हैं। तो आइडियल पैटर्न क्या होगा कि मार्केट जो है यहाँ पे एक पैटर्न बनाए, एक कप बनाए, उसके बाद जो पिछला रेजिस्टेंस था जहां से मार्केट ने डाउनफॉल स्टार्ट किया था वहीं पे जाके थोड़ा एक मार्केट एक हैंडल फॉर्म करता हुआ आपको देखे, थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट हो। तो ये जो रिट्रेसमेंट है इसको आप पूरे पैटर्न की जगह यार आप इतना भी अगर देखो तो आपको इससे समझ में आएगा कि एक तरीके से एक फ्लैग पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। तो ये जो अप ट्रेंड है इसके बाद मार्केट को थोड़ा रिट्रेस होना है। तो एज अ होल अगर देखें तो यहाँ पे एक कप बना, उसका एक हैंडल फॉर्म हुआ एंड then फिर जो हैंडल है इसका जो ब्रेकआउट होता है उस ब्रेकआउट कैंडल पे हमको बाय कर लेना है with the stop loss below the breakout candle, और ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड कंटिन्यू करेगा। सो यहाँ पे क्या क्या चीजें देखनी है आपको, यहाँ पे अगर मैं समरी आपके सामने देखूं तो यहाँ पे आपको ये पांच चीजें देखनी है। सबसे पहले हो जाता है इसका कप, कप फॉर्मेशन देखना है, फिर आपको हैंडल फॉर्मेशन देखना है कि कप के बाद जो पुराना रेजिस्टेंस था वहां से एक मार्केट में रिट्रेसमेंट होना चाहिए। फिर हमें एक ब्रेकआउट देखना है कि जो हाई था, कप का जो हाई है, इस लेवल का ब्रेकआउट होना चाहिए। ये जो ब्रेकआउट है यहाँ पे दो थ्योरी चलती हैं, दो तरीके से लोग देखते हैं। एक तो जो रिट्रेसमेंट है इसके ब्रेकआउट पे भी ब्रेकआउट माना जा सकता है, बट अगर यहाँ पे आपको ब्रेकआउट ना दिखे, एक अच्छी कैंडल बिग बिग वॉल्यूम अगर कैंडल ना दिखे, तो आप वेट कर सकते हैं कि जो कप का जो हाई है यहाँ पे एक ब्रेकआउट कैंडल बने। तो दोनों ही केस में आपको ब्रेकआउट कैंडल की क्वालिटी जज करनी है कि ब्रेकआउट कैंडल बहुत ही बड़ी होनी चाहिए और बिग वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट होना चाहिए, सॉलिड बॉडी के साथ ब्रेकआउट होना चाहिए। सो ब्रेकआउट के बाद वॉल्यूम जज कीजिए कि भाई ब्रेकआउट पे वॉल्यूम बढ़ रहा है क्या, और जो ये हैंडल फॉर्मेशन होता है इस टाइम पे मार्केट में जो वॉल्यूम है ये ड्राई होना चाहिए। जो अप ट्रेंड बन रहा है यहाँ पे वॉल्यूम अच्छा रहे, फिर उसके बाद जो रिट्रेसमेंट हो रहा है यहाँ पे वॉल्यूम ड्राई हो जाए, और फिर दोबारा से जब मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट करे ब्रेकआउट कैंडल पे एक जबरदस्त वॉल्यूम आना चाहिए, जो पिछला एवरेज है वॉल्यूम का उससे ज्यादा वॉल्यूम होना चाहिए। एंड then फिर बात आती है टारगेट प्राइस की। तो यहाँ पे अब मार्केट जब यहाँ से निकलना स्टार्ट होगा कि कहाँ पे रुकेगा, तो उसके लिए जो डेप्थ है कप की, यहाँ पे देखिए ये जो डेप्थ दिखेगी आपको, जितना इसका डेप्थ है उतना ही ऊपर का आपको एक टारगेट रख लेना है। ये रिसर्च के बेसिस पे कप एंड हैंडल फॉर्मेशन का थ्योरी है। अब हम आते हैं चार्ट पे रियल एग्जांपल सर्च करने की कोशिश करते हैं। तो उसके पहले आपको बता दूं कि ये जो कप एंड हैंडल फॉर्मेशन है इसको आप हर इंस्ट्रूमेंट, हर असेट क्लास पे देख सकते हैं। आप इसको स्टॉक्स में देख सकते हैं, वन डे के time frame, weekly time frame या आवरली टाइम फ्रेम पे, depends on your style, depends on your trading strategy. आप अगर स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो आप डेफिनेटली इसको आवरली टाइम फ्रेम पे देख सकते हैं। अगर आप इन्वेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से स्टॉक्स को सर्च करना चाह रहे हैं तो वीकली या डेली टाइम फ्रेम पे भी कप एंड हैंडल फॉर्मेशन को देख सकते हैं। इवन अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं तो ऑप्शंस ट्रेडिंग में इंट्राडे में भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम या मिनट टाइम फ्रेम पे भी आप कप एंड हैंडल फॉर्मेशन को देख सकते हैं और वहां पे इसको ट्रेड करने का ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दोनों एग्जाम्पल लेंगे, दोनों एक्सट्रीम केसेस लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं स्टॉक्स पे कप एंड हैंडल फॉर्मेशन के बारे में। देखिए ये स्टॉक्स कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये हम पास्ट एंड चार्ट्स को एनालाइज कर रहे हैं कहां पे आपको कप एंड हैंडल फॉर्मेशन देखने को मिला। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एमसीएक्स का चार्ट, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपको एक कप फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। देखिए मार्केट में एक कप फॉर्मेशन देखा, मार्केट एक डाउन ट्रेंड में गया, मार्केट ने यहाँ पे बेस बनाया, डबल बॉटम बनाया और यहाँ से मार्केट ने एक अप ट्रेंड दिया। तो ये एक आपको एक कप देखने को मिला। इसके बाद आपको ये हैंडल देखने को मिला। यहाँ पे देखिए आपने हैंडल देखा और यहाँ पे जो कप का जो हाई है इस पे आपको एक ब्रेकआउट देखने को मिला। यहाँ पे देखिए इस ब्रेकआउट पे वॉल्यूम बहुत ही अच्छा आया है। हैंडल के टाइम पे वॉल्यूम पूरी तरह से ड्राई हो गया था और ब्रेकआउट के टाइम पे वॉल्यूम बहुत अच्छा आया और यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद मार्केट ने थोड़ा रिटेस्ट किया एंड देन फिर अगेन मार्केट निकल गया। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक कप फॉर्मेशन हुआ, एक हैंडल फॉर्मेशन हुआ, देन ब्रेकआउट हुआ एंड ब्रेकआउट का रिट्रेसमेंट के बाद मार्केट किस तरीके से निकला। यहाँ पे आप सीडीएसएल का चार्ट देख पा रहे हो, सीडीएसएल में भी इसी तरह का पैटर्न आपको देखने को मिला। यहाँ पे मार्केट डाउन ट्रेंड में आया, एक कप फॉर्मेशन किया, फिर उसके बाद एक हैंडल फॉर्मेशन किया एंड देन फिर कप के हाई को ब्रेक करके एक ब्रेकआउट कैंडल हुई। ब्रेकआउट के टाइम पे आप देखिए वॉल्यूम बहुत ही अच्छा आया, हैंडल के टाइम पे वॉल्यूम बहुत ही ड्राई रहा और जो अप ट्रेंड हो रहा था इस टाइम पे भी वॉल्यूम बहुत अच्छा हो रहा है एंड देन फिर स्टॉक ने ब्रेकआउट करके एक बहुत ही बढ़िया रैली आपको देखने को मिली। तो देखिए कप एंड हैंडल फॉर्मेशन की जो एक्यूरेसी है ये बढ़ जाती है आप ब्रेकआउट की क्वालिटी से और वॉल्यूम एनालिसिस से। यहाँ पे लोग ज़्यादातर गड़बड़ करते हैं। यहाँ पे देखिए आपको वॉल्यूम भी देखना है, आपको ब्रेकआउट कैंडल की क्वालिटी भी देखनी है कि किस तरीके से ब्रेकआउट हो रहा है। बहुत ही सॉलिड बॉडी के साथ ब्रेकआउट होना चाहिए विथ गुड वॉल्यूम, तब इस इस तब इस पैटर्न की एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो वैसे ही एक और चार्ट देखने की कोशिश करें शोप कोचिन शिपयार्ड का, तो यहाँ पे भी आपको कप एंड हैंडल फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपने देखा एक कप फॉर्म हुआ, यहाँ पे बेस बना के मार्केट ऊपर गया, मार्केट पुराने रेजिस्टेंस के पास जाके रुका, वहाँ पे एक स्मॉल हैंडल फॉर्मेशन देखा जहाँ पे वॉल्यूम पूरी तरह से ड्राई हो गया है, एंड देन फिर एक बिग ब्रेकआउट कैंडल देखने को मिली जिसने पुराने लेवल को ब्रेक किया और एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ। तो इस ब्रेकआउट कैंडल पे आपकी एंट्री हो जाती है, ब्रेकआउट कैंडल के लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस हो जाता है और टारगेट कितना, ये जो डेप्थ देखने को मिल रही है सेम डेप्थ के साथ आप टारगेट भी बुक कर सकते हैं। तो स्टॉक्स में पर्टिकुलरली जब आप स्टॉक्स में करते हो तो यहाँ पे आपको कुछ चीजें और आपको जाननी चाहिए। यहाँ पे देखिए आप कप एंड हैंडल फॉर्मेशन देख लिया, वॉल्यूम देख लिया, ब्रेकआउट कैंडल की क्वालिटी देख ली। इसके साथ अगर आप इन्वेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो तो कंपनी का फंडामेंटल्स और क्या वो सेक्टर ट्रेंड में है, क्या वो कंपनी अर्निंग्स अच्छी कर रही है, इन चीजों को भी अगर इन्वॉल्व कर दोगे तो एक बहुत ही बढ़िया सेटअप आपका इस पैटर्न के साथ बन सकता है। सो ये थी बात देखिए स्टॉक्स की। अब बात करते हैं कि हम ऑप्शंस के चार्ट पे एक मिनट टाइम फ्रेम पे भी रिवर्सल ट्रेडिंग में इस पैटर्न का यूज कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए निफ्टी का आप एक कॉल ऑप्शन देख पा रहे हैं। यहाँ पे देखिए पैटर्न एक डाउन ट्रेंड में आपको स्टॉक जाता हुआ दिख रहा है। यहाँ से अप मूव देके प्राइस ऊपर गया, ये आपको एक कप देखने को मिला। यहाँ पे जो है एक डाउन ट्रेंड देखने को मिला, रिट्रेसमेंट हो रहा है, ये आपको एक हैंडल बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे हैंडल में ब्रेकआउट नहीं हुआ। फर्दर आप देखिए आगे जाके इस लेवल पे यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला। जब मार्केट रिट्रेस हो रहा था वॉल्यूम पूरी तरह से ड्राई था, जैसे ही ब्रेकआउट हुआ अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ प्राइस ऊपर निकला। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि प्राइस 122, 123 से लेके यहाँ पे आपको अपमूव में प्राइस लगभग 280 के आसपास जाता हुआ दिखा। तो इस पैटर्न का स्ट्रेंथ आप यहीं पे जज कर पा रहे हो कि किस तरीके से अगर ये पैटर्न राइटली आइडेंटिफाई कर लिया जाए और यहाँ पे अगर लेवल के ब्रेकआउट के बाद ब्रेकआउट की क्वालिटी और वॉल्यूम पे मेन फोकस करके ट्रेड आइडेंटिफाई किए जाए विद प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट अच्छे ट्रेड्स जनरेट हो सकते हैं। सो, इस तरीके से कप एंड हैंडल फॉर्मेशन को आप चार्ट्स पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इससे आप इन्वेस्टिंग हो, ऑप्शंस ट्रेडिंग हो या स्विंग ट्रेडिंग हो, किसी भी टाइम फ्रेम पे आप जा, जाके चार्ट पे इस पैटर्न को आइडेंटिफाई कीजिए। प्रॉपर रूल्स के तहत वॉल्यूम एनालिसिस, ब्रेकआउट एनालिसिस के बाद विद प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ इस चार्ट के थ्रू आप चार्ट पे एंट्री ले सकते हैं। I hope cup and handle formation के बारे में जो भी आपके डाउट्स थे वो क्लियर हुए होंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो please hit the like button, comments में बताएं कि वीडियो कैसा लगा, नेक्स्ट किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए ये भी बताएं कमेंट्स में। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.